हेलो नमस्ते जी सभी को, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज हम ये सुंदर सा Mata Rani ka lehenga बनाना सीखेंगे कि मैंने ये कैसे बनाया है, क्या मेजरमेंट है। तो आप देखते रहिए मेरी वीडियो को, बने रहिए चैनल पे। तो चलिए बनाते हैं Mata Rani ka lehenga.
आज हम Mata Rani ki dress बनाएंगे इस येलो कलर के। उसके लिए मैंने ये तीस चैन बनाई है, तीस चैन बनाई है ऐसे कर कर के। चैन तो आप जानते हैं कैसे बनाते हैं, इस तरह इस तरह। तो तीस बार ऐसे किया है तो तीस चैन बन के मेरे पास तैयार हो गई है। Mata Rani की वेस्ट के अकॉर्डिंग मुझे चाहिए ये पाँच इंच। तो तीस चैन मैंने यहाँ से ये नाप के देखी है यहाँ तक, तो ये पाँच इंच हो रहा है। तो पाँच इंच में तीस चैन आई हैं। अभी हम हर चैन के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले एक, दो, तीन और ये चार, चार की चेन लेंगे और ये एक, दो, तीन, चार जो हमने छोड़े नहीं यहाँ पे पहले वाले में, तो ये एक डबल क्रोशिया हो गया हमारा। अब हम जो ये है एक, दो, तीन, चार यहाँ पे इसको ज्वाइन कर देंगे। ये हमारा ये हो गया पहला डबल क्रोशिया और एक हमारा ये काउंट होगा। तो टोटल हमें थर्टी डबल क्रोशिया बनाने हैं इसमें इसी तरह से। जैसे एक हमारा ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तो ऐसे ही हमें पूरे थर्टी डबल क्रोशिया बनाने हैं इसमें। हर चैन में एक बार बनाएंगे इस तरह, हर चैन में एक बार बनाते हुए इस तरह एक डबल क्रोशिया बनाते चले जाएंगे तो लास्ट तक पहुंच जाएंगे ऐसे ही। ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया इस तरह। अब इसमें एक चैन बनाएंगे और इस धागे को कट कर देंगे, क्योंकि हम इधर से सीधी साइड से ही शुरू करेंगे इसे दोबारा। तो जहाँ ये हमने चार चेन बनाई है तो ये तो पहला डबल क्रोशिया है, तो इसके ऊपर जो ये है ये इस वाले में हम इसे जॉइंट करेंगे धागे को। जॉइन करने के बाद ये एक, दो, तीन, एक डबल क्रोशिया हो गया ये वाला। फिर हम ये, ये जो नेक्स्ट वाला है इसको इस तरह उठाएंगे फ्रंट पोस्ट, ठीक है। नेक्स्ट वाले को भी फ्रंट पोस्ट उठाएंगे इस तरह। और फिर जो ये चैन है इस चैन से हम यहाँ से फिर डबल क्रोशिया करेंगे। यहाँ पे चैन में नहीं बनाना, ये दोनों फ्रंट पोस्ट बनाने हैं और ये इसमें हम इस तरह दो बार फ्रंट पोस्ट करेंगे। इसमें एक बार बनाया, इसमें हम दो बार बनाएंगे।
यहाँ से हमारी कली बननी शुरू हो जाएंगी। अब फिर हम ये जो जो वाला है इसको इस तरह फ्रंट पोस्ट उठा लेंगे, अगले वाले को भी फ्रंट पोस्ट उठाएंगे और इसके बराबर वाला जो ये है इसको हम करेंगे चैन सिंपल डबल क्रोशिया और अगले वाले में करेंगे दो बार। तो इस तरह राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखो ये पूरा राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे एक सिंगल डबल क्रोशिया है, दो फ्रंट पोस्ट, यहाँ पे हमने एक सिंगल और एक डबल, दो फ्रंट पोस्ट, एक सिंगल एक डबल, दो फ्रंट पोस्ट, एक सिंगल एक डबल, ऐसे यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे। तो अब हमें उल्टा साइड करना है, उल्टा साइड शुरुआत करते हैं। अब उल्टी साइड के लिए हम तीन चेन बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया हो गए, वापस लेंगे। तो हमें क्या करना है, जो ये हमारा फ्रंट पोस्ट है ना, तो इसे हमें बैक पोस्ट बनाना है इस तरह। ये बैक पोस्ट बनाना है हमें। और बाकी ये जितनी भी कली हैं, जो मतलब हर उसके ऊपर एक एक बार उल्टी साइड हम एक भी फंदा बढ़ाएंगे नहीं, जितने हैं तीन हैं तो तीन के ऊपर तीन बार ही करेंगे। दो हो गया और ये तीसरा हो गया हमारा। फिर हमारे आगे हैं ये फ्रंट पोस्ट, तो इनके ऊपर हम ऐसे बैक पोस्ट बना लेंगे। फ्रंट पोस्ट में हम आगे की साइड से लेते हैं, बैक पोस्ट में हम पीछे की साइड से लेते हैं। तो इस तरह हमारा ये डोली बन जाएगी। ऐसे ही हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। ये लास्ट में आ गई है, तो जो हमारी ये तीन की चैन बनती है, इसी के ऊपर हम यहाँ जो ये थर्ड वाला होता है, इसके ऊपर थर्ड वाली चैन होती है, इसमें इस तरह लेके और एक डबल क्रोशिया बना देते हैं। तो ये हमारा वर्क से अलग चलता रहेगा। अब हम वर्क को सीधा करेंगे तो देख सकते हैं आप इस तरह ये एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कलियाँ मेरे लहंगे में बनेंगी माता रानी के। और जितनी भी आपको हाइट चाहिए उसी तरह बनता चला जाएगा। तो अब हम उल्टी साइड हमें इधर जब हम आएंगे नहीं बढ़ाना है, इधर की साइड हमें बढ़ाना है। तो अब तीसरा हाथ मतलब तीसरी रो शुरू होगी, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको किस तरह बढ़ाना है। ये हम शुरू करेंगे, एक दो तीन, तीन की चैन लेंगे तो ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो गया। लेंगे जो फ्रंट पोस्ट है उनको हम फ्रंट पोस्ट ही बनाएंगे इस तरह। फ्रंट पोस्ट को फ्रंट पोस्ट ही बनाना है, ठीक है। और अब की बार जैसा हमने इधर ये दो ये तीन हो गए हमारे, तो अब की बार हमने इधर बढ़ाया था, तो अब की बार इधर नहीं बढ़ाएंगे, यहाँ शुरू में ही बढ़ा देंगे। तो जैसे ये हमने यहाँ पे एक एक डबल क्रोशिया बनाया है, इसी के पास हम दूसरा बना देंगे। फिर हम एक इसमें जो इधर दो हैं इनमें सिंगल सिंगल बनाएंगे। तो हमारे ये तीन के ऊपर चार हो गए हैं, ठीक है। फिर हमारे हैं फ्रंट पोस्ट, तो फ्रंट पोस्ट को हम फ्रंट पोस्ट ही बनाएंगे इस तरह। अब फिर हम पहले हमने इधर बढ़ाया था तो इधर बढ़ाएंगे यहाँ पे, फिर हम एक चेन में दो बार बना देंगे इस तरह। जब हम एक बार इधर बढ़ाएंगे एक बार इधर बढ़ाएंगे तो हमारा लहंगा बिल्कुल इक्वल चलेगा, नहीं तो जब हम एक ही तरफ बढ़ाते रहेंगे इस साइड तो लहंगा इधर को भाग जाएगा, और अगर इस साइड बढ़ाते रहेंगे तो लहंगा इधर को भाग जाएगा। तो हमें क्या करना है, ये इस लाइन में हम इधर बढ़ाएंगे, फिर वापस आएंगे उसमें कुछ नहीं बढ़ाएंगे, पर जब जब हम फोर्थ लाइन जाएंगे तब हम इधर बढ़ाएंगे। तो आपको इसी तरह करना है। तो इसी तरह मैं रो कंप्लीट करती हूँ, फिर दिखाती हूँ। मैं वर्क के एंड में आ गई हूँ। तो फिर वापस से हम जो ये हमारा थर्ड वाला होता है चैन, इसमें निकाल के एक डबल क्रोशिया हम बना देंगे। तो ये हमारा साइड चलता रहेगा, इस पर हमारी किनारी बन जाएगी बाद में। अब हमारा वर्क टर्न हो गया है, तो वर्क को टर्न करते हुए अब हम वापस से एक दो तीन चैन बनाएंगे, ये लेंगे। तो अब हम हमने बनाना है जो फ्रंट पोस्ट है उनके ऊपर बैक पोस्ट, और जितना भी हमारा वर्क है सबके ऊपर एक एक बार बनाते चले जाना। इसमें हमें कोई इंक्रीज नहीं करना होता, मतलब कोई बढ़ाना नहीं है फंदा। ऐसे एक चैन के ऊपर एक बार डबल क्रोशिया करते हुए हम चले जाएंगे।
तो हमारा ये चार हमारे हुए थे अब की बार, चार बार हमने बना लिया है। अब हमारे आ गए हैं ये बैक पोस्ट। सीधी साइड हम जो फ्रंट पोस्ट बता बनाते हैं, जब हमारा ये वर्क टर्न हो जाता है तो हमें उस पर बैक पोस्ट बनाना है, फ्रंट पोस्ट पे बैक पोस्ट, क्योंकि इस तरह हम बनाते हैं तो इस तरह ये डोली बनती चली जाएगी इसमें, ये डोली तो कलियां अलग-अलग दिखाई देंगी, जैसे एक कली होगी एक ये होगी, तो हमारी कलियां इस तरह दिखाई देंगी हमें। देख सकते हैं आप ये लहंगा। अब मुझे ये दस इंच बनाना है, जैसे ये इतना है, दस नहीं मतलब यहाँ से थोड़ी सी किनारी बनेगी ऊपर, तो यहाँ इतना हम ले लेते हैं। ये मुझे बनाना है सात इंच, सात इंच के बाद दो इंच का इसमें बॉर्डर बन जाएगा। तो टोटल मुझे नाइन इंच चाहिए। टोटल मुझे नाइन इंच चाहिए, तो सात इंच का मैं ये लहंगा बनाऊंगी और उसके बाद मैं बॉर्डर बनाऊंगी इसको दो इंच का। तो बिल्कुल ऐसे ही वर्क करते हुए मैं इसको बढ़ा लूँगी। अभी मैं इसमें दूसरा कलर लगाऊंगी रेड का, उसके बाद फिर येलो, दो लाइन रेड की करूँगी और चार फिर येलो की। देखो ये लहंगा बनकर तैयार हो गया। अब हमें इसका बॉर्डर बनाना है बस इतना। तो मेरा ये लहंगा बिल्कुल प्रॉपर तैयार हो जाएगा। और इसे हमें वैसे करेंगे और लगाएंगे रेड कलर, ठीक है। रेड कलर जोड़ ले, रेड कलर हमने जोड़ लिया है। अब हम क्या करेंगे, तीन की चैन बनाएंगे, एक दो तीन, और इसको यहाँ पे एक में तो ये हो गया है, दूसरे में डबल क्रोशिया, तीसरे में भी डबल क्रोशिया, चौथे में भी डबल क्रोशिया। अब हम क्या करेंगे, एक दो तीन चार एक पाँच, पाँच की चैन बनाएंगे, एक और दो स्किप करेंगे और तीसरे में डबल क्रोशिया। तो चार बनाए हैं हमने और ये दो स्किप कर दिए हैं, पाँच की चैन ली है। अब हम फिर से चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, चार चैन में चार डबल क्रोशिया, ठीक है। अब हम बनाएंगे चार चैन, एक दो तीन और ये चार, एक दो दो स्किप करेंगे अभी भी और यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे इसको।
फिर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम बनाएंगे पाँच की चैन, एक दो तीन चार पाँच की चैन बनाएंगे। एक दो स्किप करेंगे, तीसरे में फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमारा ये पैटर्न ऐसे चलेगा, चार बनाने हैं, पाँच की चैन बनानी है, फिर चार बनाने, फिर चार की चैन बनानी है, दो स्किप करने हैं। तो इस तरह हमारा पैटर्न चलेगा। पूरा करके आपको दिखाती हूँ। देखो ये हमारा पैटर्न बन के तैयार हो गया है, जो मैंने पूरा ऐसे ही कर लिया है। ये चार पाँच की चैन, चार चार की चैन, चार पाँच की चैन। तो जो चार की चैन वाला है वो पैटर्न तो इधर आएगा हमारा, और जो पाँच की चैन वाला है ये इधर जाएगा। तो पाँच की चैन वाले मेरे पास सात हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और एक ये सात। तो सात फूल नीचे को जाएंगे और छः फूल ऊपर को आएंगे। अभी हमें क्या करना है, धागा इधर है तो हम इधर आ जाएंगे। तो इधर हमें किस तरह करना है, ये जो हमारा ये है इसमें हम ऐसे बिना धागा लिए ऐसे सिंगल क्रोशे से इधर पहुंच जाएंगे जहाँ पे चैन है। तो इस तरह करते हुए हर चैन में ऐसे सिंगल क्रोशिया करते चले जाओ। चार चैन में चार बार सिंगल क्रोशिया हो गया तो हम इधर आ गए। यहाँ पे भी एक बार हम इस तरह सिंगल क्रोशिया कर लेंगे जिससे हम चैन में आ जाएं। ठीक है, चैन में आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक दो तीन, तीन की चैन ले लेंगे और इसमें तीन बार और बना लेंगे, एक दो तीन और ये चार, चार बार हो गया। अभी हमें क्या करना है, दो की चैन लेनी है, एक दो, दो की चैन ली, वापस से चार बार इसमें और बना लेंगे, एक दो तीन और ये चार। तो हमने क्या किया है, चार बनाए, दो की चैन बनाई और चार बनाए हैं। अभी इसी तरह हमें पूरे इसमें ऐसे ही बनाना है। तो वापस से ही लेंगे तो यहाँ पे फिर से डबल क्रोशिया बनाया चार बार, चार बार हो गया है। अब दो की चैन लेंगे, वापस से फिर इसी में चार बार बना देंगे।
तो आप देख सकते हैं इस तरह चार बार दो चैन, चार बार, चार बार दो चैन, चार बार, ऐसे ही पूरा पैटर्न हमें ये फुल करना है। देखो ये मैंने वर्क पूरा कंप्लीट कर लिया है। जैसे चार दो की चैन, चार दो की चैन, ये चार दो की चैन और चार, पूरे में इसमें मैंने ये पूरा वर्क कंप्लीट कर दिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसको अब तीसरी लाइन कैसे चलानी है। तो धागा हम यहाँ तक नहीं ले जाएंगे क्योंकि हमने यहाँ से भी ये यहीं से स्टार्ट किया है, तो इधर भी यहाँ तक नहीं ले जाएंगे, यहीं से वर्क को टर्न कर लेंगे। टर्न करने के लिए एक दो तीन की तो चैन हमने ली एक डबल क्रोशिया बनाने के लिए, इसके ऊपर ये एक है, इसके ऊपर ये एक हो गया। अब हम एक की चैन और लेंगे, एक चैन ले ली तो चार चैन लिए, और जो अगले वाला लूप है इसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हमें क्या करना है, हर फंदे से पहले एक चैन लेनी है। एक चैन ली, इस चैन में डबल क्रोशिया बना दिया। अब वापस से फिर एक चैन ली, फिर इसमें डबल क्रोशिया बना दिया। तो हमारी ये चार थे, चार के ऊपर चार बन गए हैं, एक ये हो गया, एक चैन होगी, एक ये, एक चैन, एक ये, एक ये चैन, फिर एक ये। ये जो हमारा बीच का है सेंटर का, इसमें हमें बनाना है तीन बार, लेकिन चैन लेनी है। एक चैन एक बार बना लिया, फिर एक चैन ली, फिर एक बार बना लिया, फिर एक चैन ली, फिर एक बार बना लिया। तो हमें ये तीन बार बनाया, लेकिन तीनों के बीच में एक एक चैन ली है हमने। ऐसे ही फिर हमारे ये चार बार है, इनके ऊपर चार बार बनाएंगे। एक चैन लेंगे एक बार, फिर एक चैन, फिर इसमें, फिर एक चैन, फिर इसमें। तो ये हो गया हमारा। यहाँ फिर हमारा ये वर्क आ गया। फिर वापस से फिर हम एक चैन लेंगे, वापस फिर इधर शुरू कर देंगे। अब हमें हर उसमें एक बार बनाना है, लेकिन उससे पहले एक चैन लेनी है। जब हमें यहाँ से यहाँ जाना है तो इसके बीच में एक चैन होनी चाहिए। और जो ये हमारा बीच वाला है दो, यहाँ पे, यहाँ हम तीन बनाएंगे और तीनों चैन के, तीनों डबल क्रोशिया के बीच में एक एक चैन लेंगे। ऐसे ही पूरा कंप्लीट करेंगे। देखो राउंड कंप्लीट हो गया पूरा इसी तरह करते हुए। और अब हमें ये वाला धागा यहाँ पे ज्वाइन करना है, मतलब यहाँ पे ऐसे इसको यहाँ बिल्कुल कोने में लेंगे
और स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। एक चेन लेंगे और ये रेड वाला धागा काट देंगे। इधर से हम ज्वाइन करेंगे इसे येलो धागे से। तो हमें क्या करना है, जो यहाँ पे ये ये वाला है, ये वाला फंदा उठाना है इस तरह, इस तरह, और इसका भी ये ये वाला, ये जो हमारी एक चेन है इसको तो छोड़ देंगे, इसके पास वाली चेन उठाएंगे इस तरह, ये इसमें से निकालेंगे और ये, और हम ये इस तरह का ज्वाइन हो गया इधर भी। अब हम ए, एक दो तीन चैन लेंगे और वापस यहीं पे जहाँ पे हमने पहले करा है इसको यहीं पे ऐसे single double cro single crochet से जोड़ देंगे, तो एक ऐसा किनारी सी बन जाएगी। हमने जो अगला हमारा ये स्टिच है इसमें जाना है सिंगल क्रोशे से, ऐसा जाइए सिंगल क्रोशिया करिए। इसके बाद एक दो तीन चैन लीजिए, इसी में दोबारा से फिर सिंगल क्रोशिया, तो ये एक किनारी बन गई। फिर हम अगले वाले लाइन में सिंगल क्रोशिया करेंगे इस तरह, एक दो तीन, तीन चैन, वापस फिर इसी में सिंगल क्रोशिया, तो इस तरह किनारी बनती चली जाएगी इस पर। अगली चेन में जाएंगे, ऐसे सिंगल क्रोशिया करेंगे, एक दो तीन, और फिर वापस इसी में, तो हमारी इस तरह किनारी बनती चली जाएगी इस पर। अब ये यहाँ तक, यहाँ तक मैं कंप्लीट करके तब मैं आपको इनको जोड़ना बताऊंगी कि ये जुड़ेंगे कैसे। तो अभी मैं यहाँ तक इन्हें कंप्लीट कर लूँ तब आपको दिखाती हूँ। देखो ये मैंने इसमें किनारी बना ली है इस तरह, तो ये हमें जोड़नी कैसे है अभी मैं आपको जोड़ के दिखाती हूँ। देखो जैसे ये ये वाला होल है, इसके ऊपर ये ऐसा ये कि ये होल ये है, ठीक है, यहाँ तक हमें इसे बनाना है। और ऐसे ही इधर देखो ये होल है, इसके ऊपर ये वाला होल है, तो हम यहाँ से ये यहाँ से ये होल है, यहाँ से क्रोशिया निकालेंगे, ये यहाँ से, ठीक है। और इसको वापस करेंगे, जो ये धागा है इसको हम यहाँ से ले लेंगे, ठीक है, थोड़ा सा हल्का सा, और ये स्लिप स्टिच बना देंगे इस तरह। अब हमें यहाँ पे ये जो यहाँ पे आना है, तो यहाँ पे हम इस तरह आगे हैं, फिर वापस एक दो तीन, तीन की चैन, फिर यहीं पे हम इसको कर देंगे। फिर हम यहाँ आ जाएंगे, सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन, फिर हम यहीं पे इसको वापस सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। फिर अगले में इस तरह एक दो तीन, और फिर हम वापस यहीं पे। तो अभी हम मैं आपको दिखाती हूँ। तो हमारा ये पैटर्न इस तरह बनता हुआ जाएगा। एक हमारा गोल घेरा नीचे को रहेगा, एक ऊपर को रहेगा। अभी ये मैं आपको यहाँ तक करके वापस एक बार और जोड़ना बताऊंगी। देखो मैंने फिर यहाँ तक ये बना ली है, इस होल के सामने तक ये वाला है। यहाँ से निकालेंगे इसको और हम इसको ऐसे करेंगे और यहाँ से ये धागा लेंगे इस तरह, इस तरह। यहाँ पे वापस। तो इस तरह देखो हमारा ये, ये पैटर्न इस तरह हमारा बनता चला जाएगा। ये इस तरह का पैटर्न हमारा ये बनेगा, देख सकते हैं आप। अब मैं सारा ये पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाऊंगी।
देखो जी, माता का लहंगा बन के तैयार हो गया है। जैसे मैंने आपको बताया था कि एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पैटर्न नीचे को गए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः पैटर्न ऊपर को आए हैं। तो ये हमने यहाँ पे जॉइंट किया है, आपने मैंने दिखाया आपको जॉइंट करना सिखाया। तो ऐसे ये बनते हुए चले गए हैं। अब ये ऊपर ये लहंगा आप चाहे तो यहाँ पे इसमें किनारी भी बना सकते हैं और या इस पे यहाँ पे मोती भी लगा सकते हैं। सजाना आपके ऊपर है कि आप कितना कितना सजाना चाहते हैं, मैं भी देखूंगी अभी। और ऊपर मैंने क्या किया है, ये ऊपर मैंने रेड कलर लेके तो यहाँ पे यहाँ से धागा स्टार्ट किया और एक तो ये हो गया और दो ये क्रोशिए बनाए, डबल क्रोशिए, दो की चैन ली है, दो नीचे छोड़ दिए, फिर दो डबल क्रोशिए, दो की चैन, दो छोड़ दिए, दो डबल क्रोशिए। ऐसे ही करते हुए मैंने ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ इस तरह बना लिए। तो इसमें को ना हम एक डोरी बना के डोरी डाल देंगे इसमें। डोरी भी मैंने
देखो डोरी भी मैंने बना रखी है। डोरी बनाने की विधि भी मैं आपको बता दूंगी कि कैसे बनाते हैं। तो इसमें को हम इसको इस तरह पिरो लेंगे, इस तरह पूरे में को इसमें को हम इसको पिरो लेंगे। देख सकते हैं आप इस तरह, ये इस तरह बांधने का। अगर आप थोड़ा सा इसको ऐसा कर दीजिए तो थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, हल्का सा खींच लिए तो थोड़ा लूज हो जाएगा। अब बांध दीजिए। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा टसल्स बना दूंगी इसमें ऊन की मदद से, ऊन डाल के इधर और टसल्स बांध दूंगी। अभी मैं आपको बांध के भी दिखा दूंगी। तो ये माता का लहंगा तो हो गया है बन के तैयार। इसकी चुन्नी और इसका पटका हम नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। तो अभी अभी तक के लिए इतना ही। आप इसको बना लीजिए और अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए। ये टेसल्स बनाने के लिए इस तरह धागा लेंगे और जो हमारा ये है इसको यहाँ से थोड़ा सा इस तरह खींच के खोल लेंगे। इस तरह खोल के इसको इसके अंदर डाल देंगे और इसको यहाँ से इस तरह पकड़ के और एक धागा लेंगे, उससे अच्छे से ऐसा बांध देंगे। खूब कस के बांधना है ताकि धागा खुले ना। और इसमें दोनों में गांठ लगा देंगे। जो हमने ये बनाया इनको काट लेंगे इस तरह। इसको ऐसा पकड़ के अच्छे से इक्वल कर देंगे तो हमारा ये एक लटकन बन के तैयार हो जाएगी। ऐसे ही इधर भी बना लेते हैं। देखो दोनों टैसल्स बन गई हैं, बिल्कुल ओके तैयार हो गया माता का लहंगा। बनाइए आप भी।
अगर वीडियो में आपको कुछ भी पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करके बताइए कि आपको लहंगा कैसा लगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगली वीडियो पटके की आएगी पार्ट टू में। तो मिलते हैं फिर वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।